तो दोस्तों, कश्मीर के Anantnag में हमारे तीन और जवान वीरगति को प्राप्त हुए। इनमें से दो आर्मी के जवान थे, जिसमें एक कर्नल मनप्रीत सिंह और दूसरे मेजर आशीष दोनक और एक jammu kashmir पुलिस में से डीएसपी हुमायूं भट्ट। हम India Strikes की टीम की ओर से इनके और इनके परिवारजनों के लिए संवेदनाएं व्यक्त करते हैं। अब इसके ऊपर कुछ पार्टियां अपनी राजनीति खेलेंगी, ये इस राज्य से था, वो उस राज्य से था और सब। लेकिन अगर आप इन जवानों को पूछो तो वो बताएंगे कि वो सबसे पहले भारतीय थे। जिस तरह से हमारे देश के वीर भगत सिंह, सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद और कई हुए, उसी तरह से ये जवान हैं जो आज Bharat की धरती पर कदम रखने वालों से हमारी रक्षा करते हैं और करते रहेंगे। इनको फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप हिंदू हैं या मुस्लिम, बिहारी हो या तमिल, ये लोग अपनी जान की बाजी लगाकर सरहदों पर खड़े हैं और दुश्मनों का डट कर मुकाबला कर रहे हैं। इस अवसर पर हम सभी भारतीयों से और राजनीतिक पार्टियों से यह अनुरोध करना चाहते हैं कि कृपया इसके ऊपर अपनी राजनीति ना करें। और BCCI और Bharat के लोगों से ये भी कहना चाहते हैं कि जिस देश के लोगों को सिर्फ इस्लाम और टू नेशन थियरी सिखाया जाता है, जहां से आए दिन हमारे देश पे आतंकवादी भेजे जाते हैं, ऐसे लोगों के साथ किसी भी प्रकार के ताल्लुकात रखने की कोई आवश्यकता हमें नहीं महसूस होती। ऐसा करने से ये सिर्फ उन लोगों को नॉर्मलाइज करता है जो उग्रवाद को अपने वहाँ पर पालते हैं। हमारे जवान सरहद पर इसलिए नहीं शहीद हो रहे कि हम Bharat पाकिस्तान का मैच देखें और उसमें पैसे बनाएं और ऐसे अमानवीय लोगों को नॉर्मलाइज करें। तो इस मंच से हम आपको ये अनुरोध करना चाहते हैं कि अन्य कई मैचेस होते रहेंगे दूसरे देशों के साथ, तो आप उनको देख भी सकते हैं, एंजॉय भी कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के साथ इस रिश्ते को भी ख़त्म करने का प्रण लें। सब मिलकर ये कर सकते हैं। कमेंट में हमारे जवानों के लिए Jay Hind लिखना ना भूलें। India Strikes, अगली खबर आने तक जुड़े रहें। Jay Hind.